काफ़ी अच्छा स्टेप है गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि जो सालों से पीड़ित हमारे सभी धर्म के, या कह लीजिए आप हिंदू, सिख, ईसाई, सभी धर्मों के जो भी लोग थे जो काफ़ी सालों से परेशान थे, उनको एक सिटीज़नशिप दे के ये मोदी जी और केंद्रीय सरकार ने काफ़ी अच्छा काम किया है।
हर्ष का विषय है, क्योंकि CAA लागू होने के बाद जो हमारे भाई बंधु वो किसी भी संप्रदाय के हों, वो जो बाहर से आए हुए हैं, उनको नागरिकता नहीं मिल रही थी, उन्हें भारत की नागरिकता मिल जाएगी।
आज मन बड़ा प्रसन्न है। हमारे देश में माननीय प्रधानमंत्री जी ने और देश के सांसदों ने मिलकर के CAA कानून को लागू किया है। इतनी प्रसन्नता है मन में कि जिसको हम वर्णन नहीं कर सकते। आज हम पूर्ण रूप से भारतीय होने पे हम लोगों को गर्व हो रहा है कि आज हमें पता चलेगा कि जो लोग बाहर से आकर यहाँ देश में रह रहे थे और वहाँ की प्रतिक्रिया, क्रिया प्रतिक्रिया हमारे देश में आकर असामाजिक तत्वों को बढ़ा रही थी, वो सब पे रोक लगेगी और हमारा देश उन्नति की ओर अग्रसर होगा। मैं बहुत शुभकामना देता हूँ हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को।
क्या नाम है आपका?
पंडित सुधांशु नागर, माँ भगवती ज्योतिष अनुसंधान केंद्र, खजराना।
देश में CAA कानून लागू हो चुका है, क्या कहना चाहेंगे?
आज पूरे भारतवर्ष के लिए बहुत ही हर्ष का विषय है, क्योंकि CAA लागू होने के बाद जो हमारे भाई बंधु वो किसी भी संप्रदाय के हों, वो जो बाहर से आए हुए हैं, उनको नागरिकता नहीं मिल रही थी, उन्हें भारत की नागरिकता मिल जाएगी। और भारत में जो ऐसे लोग जो घुसपैठिए हैं, जो भारत को तोड़ने की साजिश कर रहे हैं, भारत की प्रगति में बहुत बड़ा अवरोधक बनकर कार्य कर रहे हैं, वो लोगों को हम इस कानून की मदद से बाहर भेज सकेंगे। इसके लिए हम हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी का बहुत बहुत पूरे राष्ट्र की तरफ से धन्यवाद करते हैं, क्योंकि ये बहुत पुरानी मांग थी। गलतियां हो जाती है, पूर्व राजनीतिक भी कोई गलत नहीं थे, पर उन्होंने कभी कल्पना नहीं करी थी कि भारत की ये दुर्दशा हो जाएगी। इस कानून से आज हमारा देश बहुत आगे बढ़ेगा और मैं इसके लिए पुनः हमारे प्रधानमंत्री, उसकी कैबिनेट, भारतीय जनता पार्टी और अन्य लोग जिन्होंने भी उसमें सहयोग दिया है, वो किसी भी पार्टी का हो, उन्हें मैं धन्यवाद प्रेषित करता हूँ।
आपका नाम?
मैं Sanjay Joshi, retired manager, State Bank of India, Indore.
लागू हो गया है दादी। अब बाहर से जो आएंगे सिख समुदाय या फारसी लोग, उनको भारत में अब शरण दिया जाएगा। इस पर मोदी का क्या प्रतिक्रिया है आपका?
बहुत बहुत अच्छा है।
हाँ।
हाँ, बहुत अच्छा है। इससे तो हम लोग का और समाज में जागरूकता बढ़ेगा, उत्साह मिलेगा कि हाँ, मोदी सरकार इतना अच्छा कर रहे हैं। इससे बढ़ के और क्या बात चाहिए। बहुत अच्छी है।
अच्छा, नागरिकता दी जाएगी, हिंद जो भाग के आए हैं उनको नागरिकता दी जाएगी, तो आप इससे खुश हैं?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, बहुत खुश हैं।
वो लोग प्रताड़ित होते हैं वहां पर।
हाँ, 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 बहुत खुश हैं। सबको मिले, हम जिसे हम लोग की इज़्ज़त मिला है वो लोग को भी मिले समाज में, सबसे अच्छा चीज़ है। इससे बढ़ के क्या चीज़ है।
एक विद्यार्थी मौजूद है, एक बात बताइए, CAA अभी तुरंत नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, लागू होने वाला है, इस पर आपको क्या लगता है? अब सिख फारसी जो भी दूसरे कंट्रीज आएंगे अब उनको मिलेगा, नागरिकता मिलेगा, अब ये नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, लेकिन मुस्लिम इसमें इंक्लूडेड नहीं है, क्या कहेंगे?
जी, नमस्ते। सबसे पहले आपको मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने मुझे कुछ बोलने का मौका दिया है। ये जो अभी सिटीज़नशिप मिलने की जो बात हो रही है, हमारा देश ऐसा, भारत ऐसा है जहाँ पे हर लोगों को इक्वली ट्रीट किया जाता है। और हमारे जो प्रधानमंत्री जिनके हाथ में हमारे देश की सारी बागडोर है, उन्होंने एक बहुत ही अच्छा फैसला लिया है कि जैसे कि सारे लोगों को इक्वल राइट्स मिलना चाहिए, मतलब सबको इक्वली ट्रीट। बाकी जैसे मुस्लिम वगैरह है, जैसे मैंने सुना है कि मुस्लिम को क्यों नहीं मिला, इस बात पे बहुत ज़्यादा बात बन रही है। मुस्लिम के लिए तो बहुत सारे देश हैं जहाँ उन लोगों को सारे राइट्स मिल रहे हैं, पर हम हिंदू, बाकी क्रिश्चियन हो चुके, बुद्धिज्म हो चुके, वो हाँ, जो प्रताड़ित हो चुके वो इंडिया आ रहे हैं, वो कहाँ जाएंगे?
जो प्रताड़ित होकर वो लोग इंडिया आ रहे हैं, हाँ,
इसलिए हमारे देश में जो नरेंद्र मोदी ने ये फैसला लिया वो बहुत ही अच्छा लिया कि उनको हर जगह लोग इक्वली ट्रीट नहीं करते, हर जगह उनको अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं मिलती, उनको बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। तो हमारे देश ने ये पहला कुछ कोशिश किया जहाँ सारे लोग इक्वली ट्रीट हो रहे हैं, तो इससे हमारे देश के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और सक्सेस भी करेगी। हर एक साइड से देख लो, हर एक एंगल से देख लो, हम लोगों को कुछ अच्छा नया सीखने के लिए मिलेगा, हमारे देश में कुछ अच्छा नया होगा।
आपको लगता है इक्वल को ज्यादा बढ़ावा मिल रहा है, ये इक्वलिटी को ज्यादा, और एक अच्छा संदेश जा रहा है कि प्रताड़ित को हम शरण दे रहे हैं,
जी, जी, जी। जी, इक्वलिटी को। इसमें प्रताड़ित को शरण दे रहे हैं, इसको हम एक अलग एंगल से देखें कि जैसे अलग-अलग देशों में अपने अपने लोगों को लोग समझते हैं कि हाँ उनका देश है, वो मुस्लिम है तो मुस्लिम वाले देश में रहे, बाकी ये लोग हैं तो कहीं और जाए। लेकिन हमारा जैसे कि इसमें प्रताड़ित, हाँ डाइवर्सिटी मेन है, यहाँ पे हम लोग यहाँ बहुत सारे रिलीजन के लोग रहते हैं, सब लोग इक्वली ट्रीट होते हैं, तो हमारे देश में बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा कि सारे लोग अलग-अलग जगह से आ रहे हैं और एक जगह रहेंगे और इक्वली ट्रीट होंगे।
डाइवर्सिटी, इसको और बढ़ावा मिलेगा, क्या Unity in diversity।
Yes, unity in diversity.
CAA लागू हो गया है, ये एक बड़ी खुशी की चीज़ है। इसके द्वारा जितने भी हमारे देशवासी हैं जो बाहर से हिंदुस्तान आए हैं, वो चाहे पाकिस्तान के हों, अफ़गानिस्तान के हों या और कई मुस्लिम कंट्रीज़ से हों या जो भी दूसरी कंट्रीज़ हैं उनसे आए हैं, तो ये किसी की नागरिकता छीनने का कानून नहीं है। इसमें नागरिकता देने के लिए बात कही गई है। और इतनी बार इतने सारे लोगों ने आकर के और इस पर बोल चुके हैं, बात हो चुकी है, बहस हो चुकी है, पर फिर भी लोगों को पता नहीं क्यों समझ में नहीं आ रहा है ये चीज़ें कि इतनी आसान सी भाषा में समझा दिया है कि देश में ये कानून लागू हुआ है तो लोगों को नागरिकता देने का कानून है, किसी की नागरिकता छीनने का इसमें कहीं कोई उल्लेख नहीं किया गया। जो 14 के पहले जितने लोग भारत में आकर के बसे हैं उनको नागरिकता देना है, बस, इससे ज़्यादा और इसमें कहीं कुछ भी उल्लेख नहीं किया गया है।
आपका नाम?
मैं रोहित मिश्रा।
जी, मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टेप है गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि जो सालों से पीड़ित हमारे सभी धर्म के, या कह लीजिए आप हिंदू, सिख, ईसाई, सभी धर्मों के जो भी लोग थे जो काफ़ी सालों से परेशान थे, उनको एक सिटीज़नशिप दे के ये मोदी जी और केंद्रीय सरकार ने काफ़ी अच्छा काम किया है और इसकी खूब मेरे हिसाब से प्रशंसा करनी चाहिए और सभी प्रकार से सभी को इसे सपोर्ट करना चाहिए रादर देन प्रोटेस्ट करना। और प्रोटेस्ट करना तो आप कहिए प्रोटेस्ट कैसे किया जाए, आप एक क्वाइट पीसफुल प्रोटेस्ट की जगह आपने जो अभी मारधार करी है वो बिल्कुल एकदम दंडनीय होनी चाहिए गवर्नमेंट के द्वारा और इस पे सभी भारतीयों को मिलकर सभी को इसका सपोर्ट करना चाहिए।
ठीक है, आपका नाम?
आदित्य मिश्रा।
क्या कहता है?
मैं स्टूडेंट हूँ बीटेक थर्ड ईयर का।